नमस्कार, मैं हूं तान्या कसौधन और आप देख रहे हैं A News Today. uttar pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने विधानसभा के शीतकालीन सत्र को संबोधित किया। उन्होंने अपने संबोधन में कहा कि आज उत्तर प्रदेश के प्रति लोगों का नजरिया बदल गया है। उन्होंने समाजवादी पार्टी और अखिलेश यादव पर तंज कसते हुए कहा कि राज्य में चार बार समाजवादी पार्टी की सरकार थी, लेकिन आज उत्तर प्रदेश को लेकर लोगों के एक नजरिए बदल गए हैं। नए भारत का नया उत्तर प्रदेश यही है। उन्होंने कहा कि उनका यूपी आगे बढ़ेगा और आर्थिक प्रगति करेगा। ऐसे में विपक्षी पार्टियों को खुश होना चाहिए। उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश में डबल इंजन की सरकार और पीएम modi के मार्गदर्शन में वो एक आम आदमी और एक जनप्रतिनिधि के तौर पर ये कह सकते हैं कि राज्य के प्रति लोगों की धारणा बदल गई है। आज लोग उत्तर प्रदेश को सम्मान की दृष्टि से देखते हैं। उन्होंने आगे कहा कि 2016-2017 में उत्तर प्रदेश की जीएसडीपी करीब 13 लाख करोड़ रुपए थी। आज 2023-2024 में लगभग 24.5 लाख करोड़ रुपए तक पहुंच गई है। राज्य का बजट बढ़ा है। उत्तर प्रदेश में देश की कुल आबादी में से 16 फीसदी लोग यहां इस राज्य में रहते हैं। उत्तर प्रदेश आगे बढ़ रहा है। विस्तृत विकास के लिए बजट को आगे बढ़ाया जा रहा है। सीएम योगी ने आगे कहा कि उनकी सरकार जीरो टॉलरेंस की नीति का पालन करती है। अपराधियों को सजा दिलाने में उत्तर प्रदेश नंबर वन पर है। साल 2017 से पहले उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था की स्थिति बदहाल थी। 2017 से पहले डकैती एवं लूट की प्रायः ही वारदात होती रहती थी। अब माफियाओं अब माफियों के खिलाफ किस तरह की कार्रवाई होती है ये सभी को पता है। उन्होंने आगे कहा कि अखिलेश सरकार ने जनता के पैसे लूटे थे। सपा सरकार के कारनामे अभी भी यूपी की जनता भूली नहीं है। उनकी सरकार में कानून व्यवस्था का क्या हाल था ये सभी जानते हैं। अखिलेश विधानसभा में गलत आंकड़े दे रहे हैं और वो अपना होमवर्क नहीं करते हैं। इससे पहले मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने उत्तराखंड में निर्माणाधीन सिलक्यारा सुरंग से उत्तर प्रदेश के श्रमिकों की सकुशल वापसी के बाद उन श्रमिकों से मुलाकात की। आधिकारिक प्रवक्ता के अनुसार सीएम योगी ने शुक्रवार दोपहर इन आठ श्रमिकों से अपने आवास पर मुलाकात की। सीएम ने हर श्रमिक से उनकी कुशलता के बारे में जाना और उन्हें शॉल ओढ़ाकर सम्मानित किया एवं उपहार भी दिए। इन श्रमिकों में श्रावस्ती के अंकित, संतोष, जयप्रकाश, राम सुंदर, राम मिलन, सत्यदेव, लखीमपुर खीरी के मंजीत और मिर्जापुर के अखिलेश कुमार शामिल थे। मजदूरों ने कहा कि उन्होंने कभी हिम्मत नहीं हारी, सभी साथी एक दूसरे का हौसला बढ़ाते रहे। उन्हें यकीन था कि वे जरूर बाहर आएंगे। तमाम और बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए A News Today.